हलो दोस्तों मैं हूँ हनी शर्मा और आप देख रहे हैं इंडिया डिफेंस बाद जिसमें हम लेके आते हैं देश शोड़दुनी के डिफेंस से रिल्टेट बड़ी खबरें तो चलिए जान लेते हैं दोस्तों आप सभी को पता ही है कि 29 जुलाई के दिन फ्रांस से पांच रफेल भारत्य पहुंख चुके हैं जो हरियाना के अंबाला एयर बेस पर फिलार डिप्लोई किये गए हैं और इन्हें 10 सितमबर के दिन अपचारिक तोर पर भारतिय वाईस सेना में शामिल भी किया गय दोस्तों आज की बड़ी अपडेट इन रफेल फाइटर जेट के दूसरे बेच को लेकर आ रही है आप सभी को पता ही है कि फ्रांस ने रफेल जेट का दूसरा बेच ओफिशली भारतिय वाईस सेना को सौंप दिया है जिसमें 5 रफेल जेट और शामिल है और दोस्तों यह पांच रफेल फिलाल फ्रांस में भारतिय वाईस सेना के पाइलेटों की ट्रेनिंग में काम आ रहे हैं। दोस्तों इन ही पांच रफेल को लेकर पहले ख़बरे आई थी कि हो सकता है कि इन पांच रफेल में से 3-4 रफेल अक्टूबर के मंत में भारत पहुंँग जाएग और दोस्तों इसी को लेकर भारती एरफोर्स पूरी तरीके से तयारियों में जूटी हुई है और इन तयारियों का जाइजा लेने के लिए और प्रक्रिया को तेज करने के लिए इंडियन एरफोर्स पहले ही अपनी एक टीम फ्रांस भेज चुकी है दोस्तों असिस्टेंट चीफ आफ एर स्टाफ एर वाइस मार्शल एन तिवारी की अगवाई में एर फोर्स की एक टीम अभी फ्रांस में है यह टीम वहां रफेल लड़ाको विमानों की दूसरी खेप को भारत भेजे जाने की तैयारियों के साथ रफेल पर लगने वाले जरूरी वेपन्स और एक्विमेंट की जाच और भारतिये पाइलेटों की ट्रेनिंग की समिक्षा कर रही है दोस्तों आपको बता दें कि भारत और फ्रांस के बीच जो रफेल विमानों की डील हुई थी इसमें ये कुलोस भी जोड़ा गया था कि फ्रांस के द्वारा ही भारतिये पाइलेटों को रफेल उड़ाने की ट्रेनिंग दी जाएगी और दोस्तों यह प्रिक्रिया करमबत तरीके से एक के बाद एक पाइलेट को ट्रेन करने के साथ आगे बढ़ेगी जो की मार्च 2021 तक चलेगी और दोस्तों उसके बाद के सभी भारतिये पाइलेटों को भारत में ही भारतिये पाइलेटों द्वारा ट्रेन किया जाएगा जो पहले ही फ्रांस में ट्रेनिंग प्राप्त कर चुके हैं सभी 36 रफेल लड़कु विमानों के मिल जाने के बाद एरफोर्स इसके एक स्कोडरम को हरियाना के अंबाला और एक स्कोडरम को पच्चिम बंगाल के हाशिमारा एरबेस पे तेनात करेगी दोस्तों यहां आपको बता दें कि वायू सेना प्रमुक आरकेस भधोरिया ने 5 अक्टूबर को कहा था कि 2023 तक सभी 36 रफेल विमान वायू सेना में शामिल कर लिये जाएंगे वैसे अभी तक भारत को 10 रफेल लड़ाकू विमानों की आपूर्ती की जा चुकी है जिसमें 5 विमान फिलाल भारत में हैं और 5 विमान फ्रांस में भारतिये पाइलेटों को ट्रेन करने में काम आ रहे हैं दोस्तों उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और इस तरह के और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें तब तक के लिए जय हिंद जय भारत